हेलो बिजनेसमैन, उत्तर प्रदेश के सभी इंडस्ट्रियलिस्ट, एग्रीकल्चरिस्ट, आप सभी का KIP परिवार में स्वागत है। यदि आपके पास सूटेबल एग्रीकल्चर लैंड है और आप वेयर हाउसिंग का बिजनेस करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही गुड न्यूज़ है। वो ये है कि UP state warehousing corporation ने UP State के 16 डिस्ट्रिक्ट के 20 लोकेशन पर लगभग तीन लाख बयालीस हज़ार मीट्रिक टन कैपेसिटी के गोडाउन्स के लिए टेंडर इनवाइट किए हैं। यदि आपके पास सूटेबल लैंड है और आप भी चाहते हैं कि एक रेगुलर मंथली रेंटल इनकम आपको उस लैंड पे मिलना शुरू हो जाए और आपका गोडाउन्स या Warehouse business में इंटरेस्ट है, तो आप इस बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आइए हम इस टेंडर से संबंधित कुछ बेसिक्स पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। यदि आप अपने आप की जो लैंड है और आपको सूटेबिलिटी लगती है तो आप भी इस बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो सबसे पहले जो बेसिक्स पॉइंट है वो ये है कि जो UP state warehousing corporations है, as a nodal agencies UP state में जो फूड ग्रेन के स्टोरेज के लिए गोडाउन्स की रिक्वायरमेंट होती है, उसके लिए इन्होंने ये टेंडर इनवाइटेड किया हुआ है। टेंडर जो स्पेसिफिकली गोडाउन्स के लिए होते हैं, इसमें दो बेसिक कंडीशंस होती हैं कि एक टेंडर होते हैं लीज ओनली, यानी आपको केवल गोडाउन बना के उनको सरकार को देना होता है और आपको एक रेगुलर रेंटल इनकम आपको मिलनी शुरू हो जाती है। एक होता है कि लीज विद सर्विसेज, यानी आप अपना गोडाउन्स किराए पे तो देंगे, साथ में उस गोडाउन्स पे जो फूड ग्रेन का स्टोरेज किया जाता है उसका रख रखाव का जिम्मेवारी भी आपके ऊपर ही रहेगी। तो जो ये टेंडर निकला हुआ है ये लीज विद सर्विसेज है। दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो टेंडर है भारत सरकार की PEG scheme यानी प्राइवेट एंटरप्रेन्योर गारंटी स्कीम के तहत 10 ईयर की गारंटीड वाला टेंडर है। यानी इसमें आपको एक बार आपने गोडाउन्स बनाया और सरकार आपके साथ 10 ईयर का गारंटीड एग्रीमेंट करेगी, यानी 10 साल तक आपको रेगुलर रेंटल इनकम आपको मिलती रहेगी और ये जो गारंटीड एग्रीमेंट रहेगा आपके साथ फिक्स रहेगा।
तो अब इसके लिए जो एक बेसिक नीड्स हैं, पहले तो मैं बता देता हूँ कि इस टेंडर को भरने की जो लास्ट डेट है वो 15 फरवरी 2023 है। यानी यदि आपके पास सूटेबल लैंड है और आपको लगता है कि आप टेंडर में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो 15 फरवरी से पहले पहले आप इसकी प्लानिंग कर लीजिएगा। अब हम इस टेंडर से स्पेसिफिक कुछ बेसिक कि कौन इसमें आवेदन कर सकता है उस पॉइंट पे डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले यदि आपके पास सूटेबल लैंड है, सूटेबल लैंड का डेफिनेशन यहाँ ये है कि जो लोकेशंस State Warehousing Corporation ने टेंडर में मेंशन की है वो उस लोकेशंस के 8 किलोमीटर के रेडियस में यदि आपके पास लैंड है, अब वो लैंड सूटेबल कैसे होगी, यानी अगर वो लैंड कम से कम 22 फीट चौड़े रोड के साथ कनेक्टेड है, वो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में नहीं होनी चाहिए, उसका लो लेवल भी नहीं होना चाहिए, यानी बहुत ज़्यादा लो लेवल होगा तो आपकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बढ़ जाती है। उसके आसपास कोई ऐसी इंडस्ट्रीज़ जो पॉल्यूटिंग इंडस्ट्रीज़ हो वो ना हो, पेट्रोल पंप ना हो, ईंट भट्ठा ना हो, साथ में उस लैंड के ऊपर से हाई एक्सटेंशन इलेक्ट्रिसिटी की वायर ना गई हुई हो, क्योंकि ये कुछ बेसिक कंडीशंस होती हैं। अगर ये आप मैट आउट करते हैं आपकी जगह पे तो वहाँ गोडाउन बनाने में आपको दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ यदि आपके पास खुद की लैंड है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। यदि आपके पास खुद की लैंड नहीं है और आप लीज पे लेके टेंडर अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। उसके लिए जो बेसिक जो लीज एग्रीमेंट पीरियड है वो कम से कम तेरह साल का आपके पास होना चाहिए, क्योंकि जब टेंडर पीरियड ही दस साल का है तो जो लीज पीरियड है वो आपका कम से कम तेरह साल का होना चाहिए और वो रजिस्टर्ड लीज डीड होनी चाहिए। तीसरा, यदि आपके पास लैंड भी नहीं है और रजिस्टर्ड लीज डीड भी नहीं है तो भी आप इस टेंडर में अप्लाई कर सकते हैं। Means to say if you are intended to buy और take the land on registered lease deed, तो भी आप एक एडिशनल ईएमडी अमाउंट दे के इस टेंडर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप व्यक्तिगत रूप से या एक पार्टनरशिप फर्म बना के या आप अपनी कंपनी बना के या ट्रस्ट बना के भी इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। यदि फॉर एग्जांपल जो लैंड है वो चार लोगों के नाम है तो वो चारों लोग मिलके एक पार्टनरशिप फर्म बना के तो वो इस टेंडर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, यदि आपके पास सूटेबल लैंड है और आप इसको इंडिविजुअल फर्म में या पार्टनरशिप फर्म में या कंपनी फर्म में जिस भी फॉर्म में टेंडर सबमिट करना चाहते हैं तो उसके लिए जो आपका अप्लीकेंट मॉडल है उसका जैम पोर्टल में रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है, क्योंकि ये जो टेंडर सिस्टम है ये ऑनलाइन बिड सिस्टम है और इसमें आपका जो टेंडर सबमिट होगा वो ऑनलाइन पोर्टल यानी जैम के पोर्टल पे के थ्रू ही सबमिट होगा। तो आप जो भी मॉडल अडॉप्ट करना चाहते हैं उसका जैम में रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। तीसरा पॉइंट, अब जो ये जो टेंडर सिस्टम है ये टू बिड सिस्टम है। टू बिड यानी जो पहला होगा वो टेक्निकल बिड होगा, दूसरा होगा फाइनेंशियल बिड। टेक्निकल बिड में जो आपकी जो लैंड है उसकी सूटेबिलिटीज़ जो टेंडर के नॉर्म्स के अकॉर्डिंगली अगर वो फिट होती है तो टेक्निकली आप उसमें एलिजिबल हो जाते हैं। यदि आपकी लैंड टेक्निकली एलिजिबल होती है तभी आपकी जो फाइनेंशियल बिड है वो ओपन की जाती है और फाइनेंशियल बिड में आपको जो गोडाउन्स बना के देना है उसके लिए जो आप रेंट चार्ज करना चाह रहे हैं उसके लिए आपको बिड करना होता है। यानी जो रेंट आप सरकार से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैं ये गोडाउन्स बनाऊंगा और इस पे मेरा इतनी लागत रहेगी और आपको जो अपनी कैलकुलेशन के हिसाब से जो सूटेबल लगे कि सर कम से कम मेरे को इतना किराया तो सरकार से एक्सपेक्टेड है, वो आप फाइनेंशियल बिड में मेंशन करके बिड सबमिट करते हैं। और जब टेंडर ओपन होगा तो जिसकी सबसे लोअर बिड होगी गवर्नमेंट उसको प्रेफरेंस देती है कि उसको वो टेंडर अलॉटमेंट हो जाए। <coughs> तो यहाँ इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि आपकी लैंड सूटेबल हो, आप टेक्निकल बिड क्वालिफाइड कर पाओ और उसके बाद आप फाइनेंशियल बिड में आपकी अगर लोअर बिड्स मिलती है गवर्नमेंट को तो आपको टेंडर अलॉटमेंट हो जाता है। अब टेंडर प्रक्रिया में जो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको जब टेंडर भरना होता है तो एक ईएमडी मनी यानी अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट टेंडर के साथ डिपॉजिट कराना होता है। वो जो ईएमडी मनी है वो है बीस रुपया पर मीट्रिक टन, यानी सपोज मान लीजिए कि आप पाँच हज़ार मीट्रिक टन का टेंडर अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए कम से कम आपको पाँच हज़ार गुना बीस यानी आपका तकरीबन जो है एक लाख रुपया ईएमडी मनी आपका बन जाता है। तो ईएमडी मनी आपको बीस रुपये पर मीट्रिक टन के हिसाब से डिपॉजिट कराना पड़ेगा जब आप टेंडर भर रहे हैं। दूसरा, यदि आप इंटेंडेड टू बाय हैं यानी आपके पास खुद की लैंड नहीं है, ना ही आपने लैंड पट्टे पे ली है, लेकिन आप लेना चाहते हैं तो उसको हम कैटेगरी बोलते हैं इंटेंडेड टू बाय और intended to take the land on lease. तो उसमें आपको एडिशनल सौ रुपया पर metric ton EMD deposit कराना पड़ेगा। और यदि आपको टेंडर अलॉटमेंट हो गया तो विद इन 120 दिन 120 डेज आपको वो लैंड खरीदनी होगी या आपको वो लीज पे लेनी होगी, अन्यथा आपकी जो ईएमडी अमाउंट है वो फॉरफिट कर ली जाती है। तो यहाँ ईएमडी का जो पैरामीटर है वो मैंने आपके साथ शेयर किया। अगला जो पॉइंट है वो ये है कि कि लैंड की रिक्वायरमेंट कितनी होगी। जो स्टैंडर्ड लैंड रिक्वायरमेंट है वो जो पैरामीटर वो ये है कि Up to 5000 metric ton यानी 5000 मीट्रिक टन तक का अगर आप गोडाउन्स के लिए टेंडर अप्लाई करते हैं तो उस पे, उसके लिए आपके पास दो एकड़ लैंड होना अनिवार्य है। ये जो स्टैंडर्ड नॉर्म्स हैं, ये फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। इसके बाद अगर आप एडिशनल यानी पाँच हज़ार से ज़्यादा का अप्लाई करना चाहते हैं तो एडिशनल फाइव थाउजेंड्स के लिए आपको वन पॉइंट सेवन एकड़ की लैंड की रिक्वायरमेंट होती है। सपोज़ आप मान लीजिए कि दस हज़ार मीट्रिक टन का टेंडर अप्लाई करना चाहते हैं आपकी लोकेशन पर्टिकुलरली में तो आपके पास कम से कम थ्री पॉइंट सेवन एकड़ लैंड होना अनिवार्य है। तो आप अकॉर्डिंगली आपके पास जितनी भी लैंड है, आप उसके हिसाब से अपने जो टेंडर में गोडाउन कैपेसिटी ऑफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ मैं कुछ आपको जो लोकेशंस हैं पर्टिकुलरली वो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, ताकि आप उसी के अकॉर्डिंगली अपना प्लानिंग कर सकते हैं। तो टोटल यहाँ 16 डिस्ट्रिक्ट की 20 लोकेशंस के लिए टेंडर आवेद आमंत्रित किए गए हैं। टोटल कैपेसिटी जैसे मैंने बताया तीन लाख इकतालीस हज़ार छः सौ सत्तर मीट्रिक टन की है। मैं लोकेशंस आपको शेयर कर देता हूँ कि पहला जो है सिद्धार्थ नगर है, दूसरा जौनपुर डिस्ट्रिक्ट है, तीसरा मऊ है, मिर्ज़ापुर, महोबा, महाराजगंज, अंबेडकर नगर, चंदौली, सोनभद्रा, संत कबीर नगर, गाजीपुर, बलरामपुर, बलिया, उन्नाव, सुल्तानपुर और कौशाम्बी। ये जो टोटल सोलह डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इनमें जो लोकेशंस हैं अराउंड ट्वेंटी लोकेशंस हैं, जो जिसको हम अनाज मंडी भी बोल सकते हैं। इनके सराउंडिंग में अगर आपके पास लैंड है तो आप इस टेंडर में अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल्स में कि आपकी लोकेशंस, उसके वहाँ जो गोडाउन्स की कैपेसिटी जो इनवाइटेड की गई है, डिटेल्स डिस्क्रिप्शंस आपको वीडियोस में मिल जाएगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं और हमारी टीम से कनेक्ट करके भी आप इसके बारे में और जानकारी ले सकते हैं। इसके बाद जो अगर आपकी ये रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हैं तो आप टेंडर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ इम्पोर्टेंट पॉइंट जो ये है कि बहुत सारे बिजनेसमैन ये जानना चाहते हैं कि सर इसमें हम टेंडर भर दें तो हमें क्या कॉस्ट लगेगी इस पर। तो जो स्टैंडर्ड कॉस्ट है वो पैंतीस सौ रुपया पर मीट्रिक टन आपका आता है। यदि आप सपोज मान लीजिए पाँच हज़ार मीट्रिक टन का प्लान करते हैं तो इट will goes around एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए तक का टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आता है। इसमें लैंड की कॉस्ट शामिल नहीं होती है। प्लस इसमें क्योंकि जो टेंडर है ये लीज विद सर्विसेज है, यानी आपको रख रखाव भी करना होगा, तो आप अपने जब कैलकुलेशन करें टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की, तो उसके साथ साथ आप ये जोड़िए कि यदि आप खुद के पैसा कितना लगा रहे हैं, बैंक से लोन कितना ले रहे हैं, अकॉर्डिंगली टोटल कॉस्ट का एस्टिमेट की करके आप टेंडर में अपनी जो प्राइस बिड है, यानी पर क्विंटल पर मंथ आप कितना चार्ज करने वाले हैं, आप कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अकॉर्डिंगली आप फाइनेंशियल बिड में वो रेट मेंशन कर सकते हैं। अब यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि गवर्नमेंट के कुछ स्पेशल इंसेंटिव्स भी हैं इस पर। सबसे पहला जो इंसेंटिव्स है, यदि आप उस पूरे प्रोजेक्ट में सपोज मान लीजिए कि आप लोन लेके कंस्ट्रक्शन करना चाह रहे हैं, तो जो टर्म लोन आप लोगे उस पे भारत सरकार के department of agriculture and farmer welfare द्वारा एक इंटरेस्ट सबवेंशन की स्कीम है, जिसमें आपको सात साल तक आपके टर्म लोन पर तीन परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा। तो इससे क्या होगा कि आपकी इंटरेस्ट कॉस्ट है वो रिड्यूस हो जाएगी। और सबसे अच्छा पॉइंट ये है कि ये जो रिफंड होगा इंटरेस्ट का आपको क्वार्टरली बेसिस पे होगा, यानी डायरेक्टली ये आपके इंटरेस्ट कॉस्ट को रिड्यूस कर देगा, आपके कैश फ्लो को बढ़ाएगा। तो आप इस चीज़ का प्रोविज़न करके भी अपना रेट डिसाइड कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि ये एग्रीकल्चर पर्पज से गोडाउन्स इनवाइटेड किए गए हैं, Covered गोडाउन इनवाइटेड किए गए हैं, यहाँ आपके लिए एक नाबार्ड जो national agriculture rural development bank है उसके द्वारा एक कैपिटल सब्सिडी का भी प्रोविजंस है। नाबार्ड पाँच हज़ार मीट्रिक टन तक के गोडाउन पर मैक्सिमम पचास लाख तक की सब्सिडी देता है। यानी सामान्य अगर आप gents being a gents applicant होते हैं, फर्म होते हैं, तो वो ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको सब्सिडी मिलती है। और अगर आप फीमेल्स के नाम से अगर कोई ये टेंडर अप्लाई करते हैं या गोडाउन कंस्ट्रक्ट करते हैं तो वहाँ आपको thirty three percent of cost of constructions का एज ए कैपिटल सब्सिडी मिलता है। तो आप ये जो दो बेसिक सब्सिडीज़ हैं, इंटरेस्ट सब्सिडीज़ और आपकी ये जो कैपिटल सब्सिडीज़ हैं, इनका भी प्रोविज़न जब आप रेट कोट करें, आप ये बेनिफिट्स को कंसिडर करके रेट कोट करें। तो यहाँ ये इंसेंटिव्स अगर आप लाइन अप करते हैं और अगर आपकी लैंड सूटेबल है, यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं शेयर कर देना चाहता हूँ आप सभी के साथ कि अभी आपको गोडाउन बनाना नहीं है, आपको ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पास अभी गोडाउन होना ज़रूरी है, नहीं, आपके पास अगर सूटेबल लैंड है और आप इस टेंडर में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं तो पहले आप टेंडर में पार्टिसिपेट कीजिए, टेक्निकल बिड को क्वालिफाइड कीजिए, फाइनेंशियल बिड को क्वालिफाइड कीजिए, उसके बाद आपको गोडाउन्स बनाने के लिए एक साल का पीरियड दिया जाएगा।
एक साल के अंदर अंदर आपको गोडाउन्स बना के UP state Warehousing Corporation को देना है और फिर आपका जो टेन ईयर का एग्रीमेंट वो एग्जीक्यूट होगा। यानी आपको जो रेगुलर आगे मंथली बेसिस पर आपको गवर्नमेंट से एक रेंटल इनकम आपको आना शुरू हो जाएगा। तो ये आज जो हमने आपके साथ एक वेयर हाउसिंग सेक्टर की बहुत ग्रूमिंग बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ आपके साथ शेयर की है। यदि आप इसमें भाग लेना चाहते हैं, टेंडर को भरना चाहते हैं या इससे रिलेटेड कुछ और डिस्कशन करना चाहते हैं तो आपका के आई पी में स्वागत है। आप नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या हमारे ऑफिस में विजिट भी कर सकते हैं। 2008 से के I P ware housing segment पर अपनी सर्विसेज दे रही है। तो आप सभी का के आई पी में स्वागत है। Welcome, thank you.